नमस्ते बच्चों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज मैं चौथी कक्षा के बच्चों के लिए बहुत ही खूबसूरत कविता, बहुत ही लयात्मक कविता लेकर उपस्थित हुआ हूँ। कविता का नाम आप स्क्रीन पे देख लीजिए। कविता का नाम है क्यों। तो बच्चों, आपके हिंदी पाठ्य पुस्तक के पेज नंबर चवालीस पे जो छठवां अध्याय है उसका नाम है क्यों कविता। तो चलिए हम सीधे सीधे अब इसकी शुरुआत करते हैं और इसका हम लोग आदर्श वाचन करते हैं, इसे हम गाते हैं और साथ में आपको भी गाना है। तो बच्चों चलिए। पूछूं तुमसे एक सवाल, झटपट उत्तर दो गोपाल। पूछूं तुमसे एक सवाल, झटपट उत्तर दो गोपाल। मुन्ना के क्यों गोरे गाल, पहलवान क्यों ठोके ताल। देख रहे हैं ना बच्चों, ढेर सारे सवाल हैं यहाँ पे। पूछूं तुमसे एक सवाल, मैं सवाल पूछ रहा हूँ आपसे। पूछूं तुमसे एक सवाल, झटपट उत्तर दो गोपाल। गोपाल कौन है? आप ही की तरह एक बच्चा। मुन्ना के क्यों गोरे गाल, मुन्ना के गोरे गाल क्यों हैं, है ना? इतने मुलायम मुलायम उसके गाल क्यों हैं? क्योंकि अभी वो बहुत छोटा है, इसीलिए ना। पहलवान क्यों ठोके ताल, पहलवान जब पहलवानी करते हैं ना तो वो ताल ठोकते हैं, है ना? क्या करते हैं? ताल ठोकते हैं। तो पहलवान क्यों ठोके ताल। चलिए इन चार पंक्तियों को फिर से पढ़ें। पूछूं तुमसे एक सवाल, झटपट उत्तर दो गोपाल। मुन्ना के क्यों गोरे गाल, पहलवान क्यों ठोके ताल। अच्छा लग रहा है ना बच्चों? चलिए आगे बढ़िए। भालू के क्यों इतने बाल, चले सांप क्यों तिरछी चाल। नारंगी क्यों होती लाल, घोड़े के क्यों लगती नाल। बच्चों सवाल ही सवाल, सवाल ही सवाल, है ना? भालू के क्यों इतने बाल, चले सांप क्यों तिरछी चाल। नारंगी क्यों होती लाल, घोड़े के क्यों लगती नाल। बच्चों देख रहे हैं, आपके लिए मैं सुंदर सुंदर चित्र जुटा कर लाया हूँ। देख रहे हैं यहाँ पे भालू किस किस रंग का है? काला, है ना? और ढेर सारे इसके बाल हैं पूरे शरीर पे। भालू के क्यों इतने बाल, चले सांप क्यों तिरछी चाल। बच्चों सांप जो है ना सीधे सीधे नहीं चलता है, वो उसकी चाल तिरछी होती है, है ना?
चले सांप क्यों तिरछी चाल, नारंगी क्यों होती लाल, घोड़े के क्यों लगती नाल। इन चार पंक्तियों को फिर हम दोहराते हैं। भालू के क्यों इतने बाल, चले सांप क्यों तिरछी चाल, नारंगी क्यों होती लाल, घोड़े के क्यों लगती नाल। इसी तरह से बच्चों आप लोगों को पढ़ते जाना है ना, आगे पढ़ते जाना है लय के साथ, कविता आपको याद हो जाएगी। चलिए आगे। झरना क्यों बहता दिन रात। झरना देखें बच्चों, बहुत शीतल होता है, खूब ठंडा पानी होता है। झरना क्यों बहता दिन रात, जाड़े में क्यों कांपे गात। गात मतलब शरीर। हफ्ते में क्यों दिन है सात, बुढ़ों के क्यों टूटे दांत। बुढ़ों मतलब जो वृद्ध हो जाते हैं, जिनकी उम्र ज़्यादा हो जाती है तो वे वृद्ध हो जाते हैं, है ना। तो यहाँ पे राइमिंग बनाने के लिए ऐसा लिखा हुआ है, बुढ़ों के क्यों टूटे दांत। चलिए इसको हम लोग देखते हैं। झरना क्यों बहता दिन रात, जाड़े में क्यों कांपे गात, हफ्ते में क्यों दिन है सात। हाँ, सात दिन होते हैं, है ना। सोम, मंगल, बुध, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और फिर रविवार, है ना। हफ्ते में क्यों दिन है सात, बूढ़ों के क्यों टूटे दांत। देख लिए बच्चों। झरना क्यों बहता दिन रात, जाड़े में क्यों कांपे गात, हफ्ते में क्यों दिन है सात, बूढ़ों के क्यों टूटे दांत। आगे बच्चों। डम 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 क्यों बोले ढोल, पैसा क्यों होता है गोल, मीठा क्यों होता है गन्ना, क्यों चम चम चमकीला पन्ना। ढोल देखें बच्चों, ढोल नगाड़ा गांव में ढेर सारा ढोल देखने को मिलता है पर्व त्योहारों में, है ना। डम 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 क्यों बोले ढोल, पैसा क्यों होता है गोल, मीठा क्यों होता है गन्ना। गन्ना समझते ना बच्चों, गांव में तो ढेर सारा गन्ना हम लोग देखते हैं और खाते भी हैं, मज़े करते हैं ना। और शहरों में भी गन्ना देखने को मिलता है। वहाँ पे क्या है, मशीन से पेर के उसका रस जो है बहुत सारे वेंडर छोटे छोटे दुकानदार हैं वो बेचते हैं, है ना। मीठा क्यों होता है गन्ना, क्यों चम चम चमकीला पन्ना। पन्ना क्या है बच्चों, पन्ना जो है ना एक प्रकार जो है, जो है कीमती पत्थर होता है, है ना, जिसको अंग्रेजी में एमराल्ड बोला जाता है। वो ग्रीन कलर का होता है, हरा होता है ना, ठीक है। चलिए फिर से एक बार हम लोग इसको देख लेते हैं। डम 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 क्यों बोले ढोल, पैसा क्यों होता है गोल, डम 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 क्यों बोले ढोल, पैसा क्यों होता है गोल, मीठा क्यों होता है गन्ना, क्यों चम चम चमकीला पन्ना। बच्चों राइमिंग है ना बच्चों, इसमें अच्छा लग रहा है ना। चलिए आगे। लल्ली खेल रही क्यों गुड़िया। लल्ली कौन है, छोटी बिटिया है ना, बच्ची है एक छोटी सी, आप ही लोगों की तरह। लल्ली खेल रही क्यों गुड़िया, बनिया बाँध रहा क्यों पुड़िया, बालक क्यों डरते सुन हौआ, काँव काँव क्यों करता कौआ। देखिए लल्ली क्या कर रही है, लल्ली यहाँ गुड़िया से खेल रही है, है ना। लल्ली खेल रही क्यों गुड़िया, बनिया बाँध रहा क्यों पुड़िया, बालक क्यों डरते सुन हौआ। कोई चीज़ का डर पैदा कर देते ना बच्चों किसी के मन में, उसी को हौआ बोलते हैं ना। बालक क्यों डरते सुन हौआ, काँव काँव क्यों करता कौआ। देख रहे हैं बच्चों यहाँ कौआ है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नानी को क्यों कहते नानी, पानी को क्यों कहते पानी, हाथी क्यों होता है काला, दादी फेर रही क्यों माला। नानी को क्यों कहते हैं नानी और पानी को क्यों कहते हैं पानी, हाथी काला क्यों होता है और दादी माला क्यों फेर रही है, है ना। इसी को तो हम लोग को गाना है। नानी को क्यों कहते नानी, पानी को क्यों कहते पानी, हाथी क्यों होता है काला, दादी फेर रही क्यों माला। अच्छा लग रहा है बच्चों? अब देखिए सबसे अंतिम चार पंक्तियां। पककर फल क्यों होता पीला, आसमान क्यों नीला नीला। पकने पर फल कैसा हो जाता है? पीला। और आसमान का रंग कैसा होता है? नीला। पककर फल क्यों होता पीला, आसमान क्यों नीला नीला। आंख मूंद क्यों सोते हो तुम, पिटने पर क्यों रोते हो तुम। अच्छा लग रहा है ना बच्चों? इस कविता को अच्छी तरह से आप लोग याद करिएगा, है ना। एक बार मैं फिर से इसको गाता हूँ और आप लोगों को इस पूरे कविता को ध्यान से सुनना है और साथ में मेरे गाना भी है, है ना बच्चों। शुरुआत कहाँ से करना है? शुरुआत करना है पूछूं तुमसे एक सवाल, है ना। पूछूं तुमसे एक सवाल, जो पहली पंक्ति है वहाँ से आपको शुरू करना है और आपको खूब अच्छी तरह से उसको गाना है। यदि आप जोर जोर से नहीं पढ़ेंगे बच्चों, आपको याद नहीं होगा। कविता को क्या करना है? जोर से ऊंचे स्वर में पढ़ना है, है ना। और जब इसको, जब ये याद हो जाएगा तो क्या करना है? भैया दीदी को सुनाना है, है ना। मम्मी पापा को भी सुनाना है। जो भी घर में आपसे बड़े हैं उनको आप इसे सुनाएंगे। तो चलिए बच्चों, पूछूं तुमसे एक सवाल, झटपट उत्तर दो गोपाल। पूछूं तुमसे एक सवाल, झटपट उत्तर दो गोपाल। मुन्ना के क्यों गोरे गाल, पहलवान क्यों ठोके ताल।
पूछूं तुमसे एक सवाल, झटपट उत्तर दो गोपाल। मुन्ना के क्यों गोरे गाल, पहलवान क्यों ठोके ताल। बच्चों आगे। भालू के क्यों इतने बाल, चले सांप क्यों तिरछी चाल। भालू के क्यों इतने बाल, चले सांप क्यों तिरछी चाल। नारंगी क्यों होती लाल, घोड़े के क्यों लगती नाल। आगे बच, आगे बढ़िए बच्चों। झरना क्यों हो, झरना क्यों बहता दिन रात, जाड़े में क्यों कांपे गात। झरना क्यों बहता दिन रात, जाड़े में क्यों कांपे गात। हफ्ते में क्यों दिन है सात, बुढ़ों के क्यों टूटे दांत। बच्चों आगे बढ़ते जाइए। ढम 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 क्यों बोले ढोल, पैसा क्यों होता है गोल। मीठा क्यों होता है गन्ना, क्यों चम चम चमकीला पन्ना। लल्ली खेल रही क्यों गुड़िया, बनिया बांध रहा क्यों पुड़िया। लल्ली खेल रही क्यों गुड़िया, बनिया बांध रहा क्यों पुड़िया। बालक क्यों डरते सुन हौआ, काव काव कर करता कौआ। बच्चों ध्यान से सुनिए। लल्ली खेल रही क्यों गुड़िया, बनिया बांध रहा क्यों पुड़िया। बालक क्यों डरते सुन हौआ, काव काव क्यों करता कौआ। नानी को क्यों कहते नानी, पानी को क्यों कहते पानी। हाथी क्यों होता है काला, दादी फेर रही क्यों माला। पक्कर फल क्यों होता पीला, आसमान क्यों नीला नीला। आंख मूंद कर सोते हो तुम, आंख मूंद क्यों सोते हो तुम, पीटने पर क्यों रोते हो तुम। लेकिन बच्चों को ऐसी काम नहीं करना कि पीटने पर आपको रोना पड़े, आपको पीटना ही ना पड़े, है ना। इसलिए पीटने पर रोना ही तो राइमिंग है ना बच्चों, लय के लिए यहाँ ऐसा लिखा हुआ है। आप कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिसके लिए आपको पीटना पड़े, है ना। सुनिए अंतिम चार पंक्तियाँ। पक्कर फल क्यों होता पीला, आसमान क्यों होता नीला, आंख मूंद क्यों सोते हो तुम, पीटने पर क्यों रोते हो तुम। तो बच्चों मैंने कोशिश किया कि आपको अच्छी तरह से मैं इस कविता को सुनाऊं ताकि आपको बढ़िया से ये कविता याद हो जाए। तो बच्चों आप सब लग जाइए इस कविता को याद करने के लिए। ठीक है बच्चों, जोहार बच्चों, जय हिंद बच्चों।